हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? मैं हूं दिव्या राठौर, स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल Quicklycookingmomksath में। क्या आपको भी gujarati ऑथेंटिक खाना पसंद है? तो आज हम बनाने वाले हैं हमारे किचन में gujarati ऑथेंटिक kathiyawadi sabji, dhokli की सब्जी। आपने बहुत सारी ढोकली की सब्जी खाई होगी, पर हम आज एकदम kathiyawadi_style में इस सब्जी को बनाने वाले हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ पे मैंने परात में 500 ग्राम चने का आटा मतलब बेसन लिया है। इसमें हम मसाले डालेंगे, हल्दी, लाल मसाला, धनिया जीरा पाउडर, थोड़ी सी चीनी। हम gujarati डिश बना रहे हैं तो चीनी तो हम भूल ही नहीं सकते। थोड़ा सा बेकिंग सोडा और स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें हम तेल डालेंगे। यहाँ पे मैंने 5 छोटे चम्मच तेल लिया है। एक छोटी सी कटी हुई प्याज और अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है। हमें इसका आटा है ये देखिए रोटी की तरह ही गूंदना है, लेकिन रोटी की तरह सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, हमें ये थोड़ा सा हार्ड रखना है। और तेल लगाकर मैंने अच्छे से इसे गूंद लिया है। ये देखिए, ये देखिए ये कितना कड़क गूंदा है मैंने। और इस तरीके से हाथों से फैलाकर मैंने इसे एक राउंड बना लिया है। अब हमें रोटी की तरह ही इसे बेल लेना है। ये ढोकली की सब्जी ऐसी बनने वाली है जो आपने कभी भी नहीं खाई होगी। ये देखिए इस तरीके से हाथों से भी हमें इसे फैलाते जाना है और बेलन से भी इसे हमें अच्छे से राउंड शेप में ले आना है। इसे हमें ज़्यादा पतला नहीं करना है। ये देखिए ये तैयार है। यहाँ पे मैंने एक स्टीमर लिया है जिसमें मैंने पानी पहले से ही 5 मिनट पहले गर्म करने के लिए रख दिया था। इसमें हम ऑयल ग्रीस करेंगे ताकि जो हमारी ढोकली है वो इसमें चिपक ना जाए। ये देखिए इस टाइम पे हमें ध्यान रखना है कि जो हमारे जो ढोकली का आटा जो हमने बनाया है, राउंड बनाया है, वो टूट ना जाए। एकदम सावधानी से इसमें रखिएगा और ढक्कन लगा के 20 से 25 मिनट तक अच्छे से हमें इसे पका लेना है। ये देखिए 20 से 25 मिनट हो गए हैं और हमारी जो ढोकली है वो पक गई है। ये देखिए हम इसमें चक्कू लगा कर देखेंगे। ये देखिए इसमें बिल्कुल भी आटा नहीं आ रहा है, इसका मतलब है कि ये पक गई है। अब इसे हम पीसेस में कट कर लेंगे। इस तरीके से हमें वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल दोनों तरीके से इसे कट कर लेना है।
आपने स्टीम्ड ढोकरी की सब्ज़ी भी बहुत खाई होगी, लेकिन आज हम अलग ही तरीके से ढोकरी की सब्ज़ी बनाने वाले हैं। अगर आप kathiyawadi खाना पसंद करते हैं, gujarati खाना पसंद करते हैं, तो आपको ये डिश बहुत टेस्टी लगने वाली है। ये देखिए मैंने इसे कट कर लिया है और ये देखिए हमने जो ऑयल ग्रीस करके रखा था उसकी वजह से हमारी जो ढोकरी है वो अच्छे से निकल रही है। अब इसे हम फ्राई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने तेल लिया है, इसमें हम ढोकरी डालकर इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि ये येलो से ऑरेंज या फिर रेड हो जाए। हमें धीमी आंच पे इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए एक से दो मिनट में हमारी जो ढोकरी है उसका कलर एकदम चेंज हो गया है और ये एकदम कड़क और अच्छी लगने लगी है। ये देखिए इसका लुक कितना अच्छा आया है। अब जिस तेल में हमने ढोकरी तली थी उसी में हम अपनी सब्जी भी बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक चक्र फूल लिया है और दो लौंग ली है, वो डालेंगे, एक तेज पत्ता डालेंगे और दो बड़ी कटी हुई प्याज डालेंगे और अच्छे से इसे पका लेंगे। दो चम्मच यहाँ पे मैंने अदरक लहसुन की पेस्ट ली है, उसे भी अच्छे से डालकर हम भून लेंगे। ये देखिए ये भुन गई है। अब इसमें थोड़ा सा पानी डालकर हम बाकी के मसाले इसमें ऐड करेंगे। लाल मसाला, यहाँ मैंने 500 ग्राम बेसन लिया था, तो हमारी जो सब्जी है उसकी क्वांटिटी ज़्यादा होने वाली है, इसलिए यहाँ पे मैंने तीन से चार चम्मच लाल मसाला डाला है। आप अपने हिसाब से जितना बेसन लें उसके हिसाब से ही लाल मसाला और दूसरे मसाले डालें ताकि ये ज़्यादा तीखा ना हो जाए। इसके बाद मैंने इसमें हल्दी, गरम मसाला, धनिया जीरा पाउडर डाला है और स्वाद अनुसार नमक। सारे मसालों को अच्छे से हम प्याज के साथ भून लेंगे। ये देखिए एक मिनट बाद इसमें अच्छे से तेल ऊपर आना शुरू हो गया है। अब इसमें हम लस्सी डालेंगे। यहाँ पे मैंने 500 एम एल लस्सी ली है। तीन से चार मिनट तक ढककर इसे अच्छे से पका लेना है। ये देखिए लस्सी या छाछ डालने से हमारा जो ग्रेवी का लुक है वो एकदम चेंज हो गया है। ये देखिए अब इसमें हम ढोकरी डाल देंगे।
छाछ से हमारी जो सब्जी है उसमें एकदम अच्छा सा टेस्ट आएगा। सारी ढोकरी डालने के बाद अच्छे से हमें इसे मिला लेना है और तीन से चार मिनट तक ढककर इसे अच्छे से पका लेना है ताकि हमारी जो ढोकरी है उसमें अच्छे से ग्रेवी है वो रच जाए। और ये देखिए, दो तीन ढोकरी का मैंने यहाँ पे मिक्सचर किया था, उसे मैंने क्रश कर लिया था, वो भी हम इसमें डाल देंगे जिससे हमारा जो ग्रेवी का टेक्सचर है वो भी गाढ़ा हो जाएगा। और ये देखिए, तीन से चार मिनट के बाद हमारी जो सब्जी है वो रेडी है। देखिए, लग रहे हैं ना एकदम टेस्टी। आप भी बनाइए, ज़रूर ट्राई कीजिए। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये नई kathiyawadi रेसिपी कैसी लगी। हमारे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.